इकतीस मार्च को बिहार बोर्ड 10वीं का रिजल्ट जारी करने जा रही है। दोपहर डेढ़ बजे बिहार बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट पर छात्र अपना रिजल्ट देख सकेंगे। अक्सर रिजल्ट जारी होने पर हेवी ट्रैफिक के कारण वेबसाइट स्लो हो जाती है, जिसके कारण छात्रों को अपना रिजल्ट देखने में दिक्कत आती है। तो आइए आज आपको अपना रिजल्ट देखने का एक आसान तरीका बताते हैं, जिससे आप वेबसाइट के ट्रैफिक से भी बच सकते हैं और घर बैठे SMS के जरिए अपना रिजल्ट देख सकते हैं। ये तरीका जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। BSEB के अध्यक्ष आज दोपहर डेढ़ बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से बिहार बोर्ड कक्षा 10वीं के रिजल्ट के साथ साथ टॉपर्स, पास प्रतिशत, जेंडर वाइज पास प्रतिशत, जिला अनुसार छात्रों के आंकड़े आदि की जानकारी साझा करेंगे। इसके बाद बिहार बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट bihar board online dot Bihar dot G O V dot in पर रिजल्ट का डायरेक्ट लिंक एक्टिव कर दिया जाएगा। इसके साथ ही बिहार बोर्ड कक्षा 10वीं का रिजल्ट आधिकारिक वेबसाइटों results dot Bihar board online dot com, B S E B matric dot O R G, Bihar board online dot Bihar dot G O V dot in पर भी ऑनलाइन चेक किया जा सकता है। वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन रिजल्ट चेक करने के अलावा बिहार बोर्ड के छात्रों के पास फोन पर SMS के जरिए रिजल्ट देखने की सुविधा भी है। ये सुविधा उस समय काफी काम की होती है जब वेबसाइट स्लो हो जाती है। अगर आपको भी रिजल्ट देखने में इस तरह की परेशानी हो तो आप हमारे बताए इस तरीके से अपना रिजल्ट SMS के जरिए अपने फोन पर पा सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए फौरन रिजल्ट चेक करने का ये एक काफी अच्छा विकल्प है। बोर्ड परीक्षा का रिजल्ट SMS द्वारा पाने के लिए आपको कुछ आसान से स्टेप्स को फॉलो करना है। आपको बस ब्लॉक लेटर्स में बिहार 10 स्पेस अपना रोल नंबर टाइप करना है और इस मैसेज को 56263 पर भेजना है और बस कुछ ही सेकंड में रिजल्ट आपके फोन पर SMS के जरिए प्राप्त हो जाएगा। आइए अब आपको बताते हैं कि वेबसाइट पर आप कैसे रिजल्ट चेक कर सकते हैं। सबसे पहले BSEB की आधिकारिक वेबसाइट Bihar board online dot Bihar dot G O V dot in पर जाएं। होम पेज पर उपलब्ध बिहार बोर्ड 10वीं रिजल्ट 2024 के लिंक पर क्लिक करें। एक नया पेज खुलेगा जहां उम्मीदवारों को कुछ डिटेल्स जैसे कि अपना नाम और रोल नंबर भरना होगा। इसके बाद सबमिट पर क्लिक करें और आपके सामने परिणाम प्रदर्शित हो जाएगा। याद रखें कि परिणाम जांचें और पेज डाउनलोड जरूर करें। आगे की आवश्यकता के लिए इसकी एक हार्ड कॉपी भी अपने पास जरूर रखें। इस खबर में बस इतना ही। ये खबर आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें news nation का डिजिटल प्लेटफॉर्म।